इसलिए खिसियाए हुए हैं कि जो है जब से हम जनता दरबार गए हैंगे योगी जी के पास शिकायत लेकर, तो वो जब से कह रहे हैं कि तुम हिंदू हो गई हो और जो है क्या कहते हैं तुम वहीं जाओ, पूरा खर्चा वही उठाएं तुम्हारा, अब वही सब करें, अब तुम इस घर में रहने लायक नहीं हो।
नकाब के ऊपर भगवा कपड़ा और आंखों में न्याय की आस। कानपुर की रहने वाली ये महिला न्याय के लिए दर दर भटकने को मजबूर है। इसकी गलती सिर्फ इतनी है कि इसने सूबे के मुखिया योगी आदित्यनाथ के जनता दरबार में जाकर अपने लिए न्याय मांग लिया था। फिर क्या था, महिला के जल्लाद भाइयों ने उसको खाना देना तक बंद कर दिया, उससे सारा सामान छीन लिया, जिसके बाद महिला कड़ाके की सर्दी में दुपट्टे के सहारे रात काट रही है।
हम दुपट्टा इस तरीके का पहनते हैं तो जो है मुझे पहनने नहीं देते हैंगे, चिढ़ाते हैं कि जो है वो योगी जी की तरह बिल्कुल उसमें हो गई है कि बिल्कुल इस तरीके से।
तो अब आप क्या चाहती हैं?
मुझे न्याय चाहिए कि जो है जिस तरीके से मेरे पास जुल्म हो रहा है, खाना पीना बंद कर दिया, सर्दी में मेरा जो है सारा सामान छीन लिया, कंबल स्वेटर, हम बस तखत पे लेटते हैंगे दुपट्टा ओढ़ कर, कुछ भी नहीं है मेरे पास, खाना पीना सब बंद करे हुए मेरे भाई। कह रहे हैं अब तुम हिंदू हो गई हो, जाओ योगी जी के पास।
दरअसल महिला का कहना है कि उसके भाइयों ने उसकी संपत्ति को हड़प लिया और जब शहर qazi से भी न्याय नहीं मिला तो उसने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के जनता दरबार में जाकर शिकायत कर दी। लेकिन इसकी फोटो सोशल मीडिया पर वायरल हुई तो शहर qazi ने पीड़ित महिला के साथ बुरा बर्ताव करना शुरू कर दिया। पीड़ित महिला का आरोप है कि शहर qazi ने उसके साथ गाली गलौज कर उसको मारने तक की कोशिश की और भाई जो इससे पहले मदद कर रहे थे उसे भी रुकवा दिया गया, जिससे पीड़ित महिला अब दर दर भटकने को मजबूर हो गई है।
हम अपनी माँ के साथ में रह रहे हैं, मेरे भाइयों ने जो है मारपीट के हमें घर से निकालते हैंगे और दूसरा जो है जो भी मेरे बाप हमको छोड़ के गए थे मेरे लिए जो है पैसा जेवर और घर वो सब अपने नाम करा लिया। इसकी शिकायत लेके हम शहर qazi के पास हम गए थे कि मेरा खाना पीना सब कुछ बंद हो गया है, तो उन्होंने सब कहा था कि हम ठीक करवा देंगे। मेरा जो तय हुआ था तीन हज़ार रुपये एक भाई से, दो हज़ार रुपये एक भाई से, कपड़े लगते, खाना पीना सब कुछ, ज़रूरत का सामान, और वो सब जो है क्या कहते हैं ये शहर qazi उस चीज़ को जो है मुकर गए और मुझे दिया नहीं मेरे भाइयों ने। उसकी शिकायत लेके फिर हम शहर qazi के पास गए, फिर शहर qazi ने मुझे गाली दी और जो है मेरे ऊपर डंडा उठाया मस्जिद में बैठ के, खुली बाज़ार में मस्जिद ऐशा
तो उन्होंने ऐसा क्यों किया?
जी। वो इसलिए खिसियाए हुए हैं कि जो है जब से हम जनता दरबार गए हैंगे योगी जी के पास शिकायत लेकर, तो वो जब से कह रहे हैं कि तुम हिंदू हो गई हो और जो है क्या कहते हैं तुम वहीं जाओ, पूरा खर्चा वही उठाएं तुम्हारा, अब वही सब करें, अब तुम इस घर में रहने लायक नहीं होगी।
अच्छा, शहर qazi का क्या नाम है?
शहर qazi का नाम है अब्दुल हाँ, अब्दुल कुद्दूस हादी।
सुना आपने कि एक महिला को सिर्फ इसलिए परेशान किया जा रहा है क्योंकि वो मुख्यमंत्री से अपने लिए न्याय मांगने चली गई थी। महिला ने पुलिस आयुक्त से मामले का संज्ञान लेकर न्याय दिलाने की मांग करते हुए ज्ञापन सौंपा है और शहर qazi के खिलाफ कार्रवाई की भी मांग की है। देखना यह होगा कि आखिर इस महिला को न्याय कब मिल पाता है। nbt ऑनलाइन की रिपोर्ट।